अब वो हाथी रहने लायक नहीं है। जब जनता को ही मेरा मार देगा, नष्ट कर देगा, बर्बाद कर देगा, फसल बताइए, गाड़ी कमाई लॉस कर दे रहा है, तो ऐसे में हम लोगों ने निर्णय लिया, जहाँ भी हाथी को देखो उसको मारो इसको।
जामताड़ा के कांग्रेस विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी एक बार फिर अपने बयान की वजह से चर्चा में हैं। उन्होंने जामताड़ा में हाल ही में चार लोगों समेत संताल परगना में कई लोगों को घायल कर चुके पागल हाथी को मारने के लिए लोगों से कहा है। इस मामले में उन्होंने ट्वीट कर लिखा, एक पागल हाथी ने जामताड़ा में आतंक फैला दिया है। मैं राज्य सरकार से मांग करता हूं कि ऐसे पागल हाथी का उचित इलाज किया जाए। ये हाथी हमारे क्षेत्र में लगभग सैकड़ों लोगों की जान ले चुका है। सी ओ और रेंजर जल्द से जल्द वन विभाग के पदाधिकारी इन घरों की मरम्मत कराएं। इसके अलावा उन्होंने गांव वालों से ये भी कहा कि अगर उन्हें ये हाथी कहीं भी मिल जाता है तो वो उसको मार सकते हैं। वहीं इस पागल हाथी की वजह से लोग काफी ज्यादा डरे हुए हैं। इसके अलावा लोगों को अपने परिवार और घर की चिंता भी सता रही है। ऐसे में ये देखना दिलचस्प होगा कि हेमंत सरकार इस मामले पर क्या फैसला लेती है, क्योंकि हाथी झारखंड का राजकीय पशु है। ऐसे में सरकार इस पागल हाथी को लेकर कोई भी फैसला सोच समझकर ही लेना चाहेगी।
अब वो हाथी रहने लायक नहीं है। जब जनता को ही मेरा मार देगा, नष्ट कर देगा, बर्बाद कर देगा, फसल बताइए, गाड़ी कमाई लॉस कर दे रहा है, तो ऐसे में हम लोगों ने निर्णय लिया, जहाँ भी हाथी को देखो उसको मारो इसको। एक ही उपाय है। लगभग हमको लगता है कि सैकड़ों आदमी को ये हाथी मार चुका है, पागल हाथी। इसलिए अभी हम आए हैं और जंगल के पदाधिकारियों से कहेंगे, वन विभाग के पदाधिकारियों से कहेंगे कि उचित मुआवजा इसको दे और सारा घर बनवाइए और जो जंगली हाथी है उसको आप लोग मार दीजिए उसको। ये मेरा मांग है।